नमस्कार। तो आज खुश तो बहुत होंगे आप शायद, मतलब ऐसा लग रहा है सबको कि अंडर 23 Asian Cup का जो क्वालिफायर का जो ड्रॉ है उसमें हमको Easy group मिला है, ऐसा कई लोगों का मानना चल रहा है, ठीक है। और अगर आप देखेंगे दूर से तो लग भी रहा है ऐसा कि हम qualify कर सकते हैं, बट अभी हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे कि कितनी पॉसिबिलिटीज है, कितना टफ है, कितना इजी है, सबके ऊपर बात करेंगे। तो अंडर 23 एशिया कप जो कि कतर में अगले साल खेला जाएगा, उसके क्वालिफायर्स में हम हैं ग्रुप जी में और हमारे साथ है uae, Maldives और, और चाइना। हाँ जी, चाइना। इसीलिए सब है ना बड़ा खुश लग रहा है कि फाइनली हमारा मैच जो है वो हमारे आस पड़ोस की टीम से तो होते ही रहता है, चाइना से अक्सर हमारे मैच नहीं होते हैं, तो चलिए उससे भी है। अब देखिए एक बार चाइना से हमारा मैच हुआ था, बिलियंस उन्होंने खर्च किए और आए हमसे मैच खेल के ड्रॉ कर लिया, पूरा पैसा बर्बाद, है ना। तो अभी फिर से वही मौका है कि इतना जो खर्चा किया था फिर से दिखाओ उनको कि हमने आपसे कमी खर्चा किया फिर भी टक्कर हम आपको दे सकते हैं, ऐसा हमको करके दिखाना पड़ेगा, तभी तो चाइना को पता चलेगा कि हम भी रेस में दौड़ रहे हैं, हम ऐसे बैठे नहीं हैं, ठीक है। तो चलिए हम थोड़ा सा बात करते हैं कितना टफ या कितना हो सकता है इस मतलब ग्रुप से हमारा निकलना। अब देखिए पहली बात, uae, uae पिछले बार भी हमारे ग्रुप में थी और uae से हम पेनाल्टी में हार गए थे, आखिरी आखिरी में पेनाल्टी हमारी हो गई थी और एक पेनाल्टी और एक जीरो से जीत गए थे, वरना हम पिछले बार ही qualify हो रहे थे, क्योंकि अगर वो मैच हम uae से नहीं हारते ना एक जीरो से, तो हमारा सीधा अंडर 23 पहली बार हम अंडर 23 Asian Cup में चले आते। लेकिन अब फिर से वही मौका दिया है एक बार फिर से, है ना, कि अंडर 23 Asian Cup दोबारा, ठीक है, मौका मिल चुका है। अब देखिए हम बात करते हैं सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट मुझे क्या लगता है। अब आपको लगेगा कि नहीं प्लस पॉइंट तो बहुत ज्यादा हो सकते हैं, नेगेटिव पॉइंट के ऊपर बात करूंगा मैं पहले। नेगेटिव पॉइंट ये है कि india अंडर 23 ने मैचेस खेले, कैंप लगा नहीं, प्लस पॉइंट उनके पास यही है। चाइना की टीम की बात करते हैं आप, उनके भी मैचेस हुए रिसेंट में, है ना, उनके कुछ मैचेस खेले, मार्च में उन्होंने मैचेस खेले अंडर 23 टीम ने। अपनी आप uae की बात करें, उन्होंने मैचेस खेले। और चाइना जो है जून में एक पांडा कप खेलने वाला है जिसमें 3 मैच और खेलने वाले हैं। तो भाई ये सब टीम्स ना मैच खेल रही है, ये प्लस पॉइंट है कि इनका ना कॉम्बिनेशन, टीम केमिस्ट्री या जो भी टैक्टिक्स वगैरह इनके ऊपर इनका जो एक्सपेरिमेंट वगैरह सब चल रहा है। हमारा क्या होगा, एक हफ्ते का कैंप लगेगा सितंबर के टाइम में और सीधा सीधा एकदम डायरेक्टली जाओ बोलेंगे जीत के दिखाओ, qualify करके दिखाओ, ऐसा चलेगा। अब इसमें हमारे मोस्टली तो अंडर 20 टीम जो थी हमारी ना, उसके प्लेयर्स खेलेंगे। अब एक कप खेले थे लास्ट में, आपको पता है अंडर 20 Asian Cup क्वालिफायर्स हुए थे पिछले साल, वो तब खेले थे साथ में, ठीक है। और अभी अंडर 23 में क्या होगा, कुछ अलग प्लेयर्स और कुछ अंडर 20 टीम्स के प्लेयर मिक्स हो जाएंगे, तो इनका कॉम्बिनेशन किधर है, ये तो भाई साथ में कब खेले थे, तो ये बात, ये है नेगेटिव पॉइंट हमारा, ठीक है। अब देखिए आपको पता है कि हर ग्रुप की टॉप टीम जो रहेगी वो qualify हो जाएगी और चार जो बेस्ट रनर अप रहेंगे वो qualify होंगे और एक कतर ऑलरेडी क्वालिफाइड है because वो होस्ट है। अब इसमें हमारे अक्सर टारगेट ये होते हैं कि कैसे भी करके रनर अप आ जाए बेस्ट तो हम qualify कर जाएंगे। मैं बोलता हूं यहां पर वो मत सोचो, यहां पर ये सोचो कि आप टॉप कैसे फिनिश करोगे। क्योंकि एक बात मैं आपको बताता हूं, देखो Maldives को सब पे लेंगे, वो भैया फंस गया है, है ना, वो फंस गया इस ग्रुप में। Maldives की टीम उतनी सही नहीं है, क्योंकि Maldives का आपको पता है कि उनके अंडर 23 बोले या नीचे के यूथ लेवल भी बोले, उतना गेम टाइम बोलेंगे या उतने लीग्स अच्छे से उनको मिलता नहीं है। बाकी मैं किसी की डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन बता रहा हूं गेम प्ले वगैरह Maldives का अभी उतना अच्छा नहीं जाएगा। india के अगेंस्ट भी बोले, अदर कोई भी कंट्री बोले आप हमारे ग्रुप की, उतना बेटर गेम नहीं जाएगा। तो Maldives को तो सब हराएंगे, तीन पॉइंट लेना चाहेंगे वहां पे। अब जो बची तीन टीम है, india, uae और अपनी चाइना, ये तीनों टीम से बोलूंगा टक्कर की, इक्वल टक्कर की टीम है। मैं यहां पे ये नहीं बोलूंगा कि चाइना बहुत अच्छी होगी, uae बहुत अच्छी होगी, भाई टक्कर चलेगा तीनों टीम्स का एक दूसरे के साथ। और यहां पर आप कोई भी टीम टॉप कर सकती है, ऐसा है, मतलब रिजल्ट अच्छा हो गया, गोल स्कोरिंग आ गई तो भाई वो टीम जीत जाएगी। और वो दोनों टीम खेलती है एग्रेसिव football और हम भी खेलते हैं एग्रेसिव football. और एक अच्छी बात कि अभी जो हमारे अंडर 23 टीम में प्लेयर्स आएंगे, अंडर 20 वाले भी, भाई ना आगे की जो अटैकिंग लाइन है हमारी, ये अच्छे फिनिशर्स है, अच्छे है ना विंग्स पे अच्छे रन वगैरह बनाते हैं और अच्छी बॉल्स भी डालते हैं। इनका इंडिविजुअल गेम प्ले बोलेंगे वो भी अच्छा है। तो ये मुझे एक प्लस पॉइंट भी लगता है कि हमारे आगे जो फिनिशर्स है, गुरकीरत वगैरह गोल मार देते, पार्थिव है, हिमांशु जांगड़ा वगैरह है, ये गोल मारते हैं। तो ये एक अच्छी बात है कि भाई गोल स्कोरिंग वाले प्लेयर्स हैं अपने पास, तो आगे अगर मौका मिलेगा तो चौका लगेगा ही लगेगा, गोल मिलेगा ही मिलेगा, ये मैं बोल सकता हूँ, है ना। आपने अक्सर देखा है जब जब इनको मौके मिले हैं इन्होंने भैया वो है ना नेट फाइंड करी है, तो ये एक अच्छी बात है। अब देखना ही रहेगा कि हमारी जो डिफेंस कितना बेटर करती है, बात ये आएगी, क्योंकि उनकी टीम्स के पास भी तो अटैकिंग लाइन उनकी भी तो अच्छी है भाई, है ना। तो हमारी डिफेंस कितना अच्छा करती है, ये है बात मेन। तो डिफेंस अगर हमने टाइट कर ली और आगे हमारे प्लेयर्स पे तो भरोसा ही, उनको मिल गया मौका तो तो छलनी कर देंगे सीना आगे वालों का। तो बस ये चाहिए, और बस इतना कर दिया तो टॉप पे फिनिश करके जाओगे फुल इज्जत के साथ अंडर 23 Asian Cup में, पक्की बात। और ये मैं चाहता हूं कि भाई ये बहुत सालों से सूखा चला रहा है, ना अंडर 20 में ना अंडर 23 में, भाई इस बार मौका लग रहा है मुझे, प्लेयर हमारे अच्छे फॉर्म में भी है कुछ, है ना, अंडर 23 लेवल के हिसाब से देखेंगे तो भाई चले आना चाहिए। मैं तो बोलता हूं हमारी टीम ने इस बार qualify करना चाहिए। आप क्या बोलते हो बताइए, मतलब आपको कितनी आशंकाएं लगती है, कितने पॉसिबिलिटीज लगती है? देखिए मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा जो हमने नेगेटिव पॉइंट देखा कि हमने मैचेस नहीं खेले साथ में, उनकी टीम्स खेल रही है, खेलेगी भी आगे, ये एक बात है प्लस पॉइंट उनका, हमारा ये नेगेटिव पॉइंट है। तो इसके ऊपर किस तरीके से काम हमारे करते हैं हमारी टीम मैनेजमेंट वगैरह जो है कि कैसे है ना टीम केमिस्ट्री बिठाएंगे, कितना लंबा कैंप देंगे, बात वाली है। तो देखते हैं क्या करते हैं। तो आप बताइए आपको क्या लगता है कि क्या इस बार फाइनली हम कर पाएंगे qualify अंडर 23 Asian Cup के लिए? जो भी आपको लगता है अपने विचार आप कमेंट में लिख के बताइएगा, और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।